नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों यहाँ पर बहुत भाइयों को ये कन्फ्यूजन रहता है कि सर जो हमारा SMD resistance होता है, अगर वो resistance हमारा ख़राब हो जाए तो हम क्या उसके जगह पे एक Normal Resistance को लगा सकते हैं, नहीं लगा सकते। तो देखिए, सबसे पहले आपको जो आपका जो resistance है तो वो आपको पहचानना होता है कि वो resistance आपका कौन सा लगा हुआ है। अब देखिए, जैसे कि यहाँ पर ये resistance लगा हुआ है तो इन पे कुछ इस तरीके से नंबर लिखे हुए होते हैं। देखिए देखिए ये हमारा 105 लिखा हुआ है इस पर, फिर हमारा यहाँ पर देखिए ये लिखा हुआ है 1102। तो इस तरीके से यहाँ पर नंबर लिखे हुए रहते हैं। ये देखिए कुछ इस तरीके से ये हमारी resistance होती है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, देखिए तीन सौ, तीन सौ चौंतीस, तीन सौ चौंतीस, छः हज़ार, देखिए, और यहाँ पर इस तरीके से सारे नंबर लिखे हुए हैं। और यहाँ पर अब ये resistance आपको देखना है कि resistance कौन सा है। तो यहाँ पर देखिए मैं क्या करूँगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, वो ऐप जो है आपको डाउनलोड करना है और उस ऐप से आप ये पता लगा सकते हो कि आपका ये resistance जो है कौन सा है, क्योंकि वहाँ पर सिर्फ आप एसएमडी का नंबर डालोगे resistance का, और resistance आपको पता लग जाएगी वो कौन सी resistance है। अब यहाँ पर बहुत से भाई ये सोचते हैं कि सर जो हमारा SMD resistance है अगर ख़राब है तो अगर हम उसकी जगह पर रिप्लेस करें तो क्या हम एक Normal Resistance को लगा सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए आपके पास ये क्वार्टर वाट resistance होती है इस तरीके से, ये देखिए ये सारी क्वार्टर वाट resistance है हमारी। देखिए तो अगर आपके पास एक Normal SMD resistance ख़राब हो जाती है, अगर ये SMD resistance ख़राब हो जाती है तो यहाँ पर आप क्वार्टर वाट भी लगा सकते हो, हाफ वाट भी लगा सकते हो, वन वाट भी लगा सकते हो। यहाँ पर सारा resistance चलेगा, लेकिन वैल्यू सेम होना चाहिए। तो इसीलिए मैं आपको बताता हूँ कि कभी भी देखिए SMD resistance अगर ख़राब हो जाता है तो आप नॉर्मल ही इसमें जैसे quarter watt, half watt, one watt का resistance लगा सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब यहाँ पर देखिए ये हमारा Preset लगा हुआ है, ये भी हमारा एक resistance ही होता है, लेकिन ये कोई वाटेज वगैरह नहीं होता। बहुत से भाई इसे सोचते हैं कि मैं इसे लोड पे लगा दूं, इससे कोई एलईडी को ग्लो कर लूँ या इसे, लेकिन ये एक Normal Resistance है। ये आप ये लगाइए कि ये क्वार्टर वाट से भी कम का resistance होता है, जो आपका SMD resistance होता है ना, उस हिसाब का resistance होता है। ये ये सिर्फ एडजस्टेबल होता है, यानी कि हम इसको किसी चीज़ को सिग्नल देने के लिए लगा सकते हैं, बस इसका ये काम है। होता ये भी resistance है, लेकिन इसको हम एडजस्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए नंबर लिखे हुए हैं, देखिए इन पे नंबर लिखा होता है, किसी पे 302, 202, 204, तो इस तरीके से लिखा हुआ रहता है। तो Preset का भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा वीडियो का, मैंने इसका वीडियो पहले भी बनाया हुआ है, वहाँ से जाके आप सारे Preset check कर सकते हो कि कौन सा Preset जो है कौन सी वैल्यू का है। तो दोस्तों मेरा ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को जरूर दबाना। मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा। तो दोस्तों अगर आपका कभी भी SMD resistance ख़राब निकलता है तो आप नॉर्मल ही कोई सा भी resistance लगा सकते हो, लेकिन वैल्यू सेम होना चाहिए।